अस्सलाम अलेकुम रहमतुल्लाह बरकातु। प्यारे बच्चों, आज हम कुछा एक हिंदी तीन वरणों के शब्द पढ़ेंगे। बहुत आसान है। पिछली वीडियो में हमने दो वरणों वाले शब्द पढ़ेते हैं। इसमें तीन वरण हाएंगे। देखे, पहले है कमल ,मतर ,मतर !! कलश, कलश बहुत आसान है। इस तरीके से लिए आपको ये सारे वर्ट पढ़ना हाई। नहर , neeہर , शहर , शहर इस तरीके से देखिए ! चमन , भन , भटक , behavioral पर ल टहल ये सारे वर्ट आपको पढ़ना है अप्छे पहचानते हैं बहुत आसाने आपके लिए आपर प्रेक्टिस कीजी इनकी चली आप इसको पढ़ते हैं पढ़कर सुनाओ आमार आमार इधर इधर उधर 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 मात मत चाल चल्ड आमार इधर उधर मत चल्ड रामान रमन साड़क सड़क पारपर मात मत चाल्ड रमन सड़क पर मत चल्ड चमन कलम पकल ठहर ठहर कर मत चल्ड नमन सड़क पर मत उचल बहुत आसान है बारबार पढ़िए इसको प्रेटिस कीजिए चलिए अभ्यास देखते है चित्र भपहचान कर नाम लिखिए वह बहुत आसान है कमल है यह तो इसको कैसा लीदेंगे हम का मा ला इसको क्या लिखिएंगे बत अक हा पतक बटन बटन म गर मंतर मतर सालक सब अगय देखिए के चित्रों के नाम लिख कर वाक्यों को पूरा करो यह कलम मनी वह यह पैन जीसे करते हैं तो इसको लिख देंगे हम कलम कलम उधर उधर रावर्खा रख कलम उधर रख सड़क सड़क पर मत चल बतक मत पकड कलश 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 यह कलश बना हुआ है कलश भर कर रख आगे देखिए नीचे देगे चित्रे में रंग भर हो तो यह जो फ्लावर बना हुआ है इसमें आपको कलर करना है अपने साब से आपको जो कलर अच्छा लगए आप कर सकते हैं अब यहां कुछ एक जानकारी दिया है क्या आप जानते हैं कमल हमारे देश का रास्ट्री फूल है इंडिया का नैशनल फ्लावर कौन सा है कमल लोटस यह पानी में खिलता है इसके तने को कमल ककडी कहते हैं जिसका प्रियोग सबजी के रूप में होता है कमल को पंकाज सरोज नीरज आधी नामों से भी पुकारा जाता है आगे देखिए पढ़ो और लिखो गगन कलम पकड़ यह जैसा ही लिखा हुआ है वैसा ही ठीक आपको यहां पर भी लिखना है नमन सडदगं परमत्र चारी बिल्गुल सेम तुझे चैसर यहां पर आपको प्रिकना है इस तरीके से आपका टू लेटर की यहां पर एंड उता है तीन वढ़नों वाले शब्द यहां पर खता मता है अगली विडियो नाम चार वढ़नों वाले शब्द पढ़ेंगे इनके अच्छी तरीके ते प्रेक्टिस कीजी जितनी जाधा प्रेक्टिस करेंगे उतनी फास्ट आपको पढ़ते बनेगे Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh